गाइस सबसे पहले आप सभी को Diwali की ढेर सारी शुभकामनाएं। और जैसे कि हम लोगों को पता है Diwali फेस्टिवल चल रहा है, तो आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसी वोकेब देखने वाले हैं जो कि Diwali से रिलेटेड है और इनको सीखकर आप अपनी वोकेब को काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, पिक्चर के थ्रू मैं आपको दिखाऊंगी कि कौन सी चीज़ को जितने भी हम यूज़ करते हैं Diwali पर, धनतेरस पर, एक दिन बाद पूजा से रिलेटेड या फिर चाहे वो पटाखे हो, तो जो भी चीज़ हम यूज़ करते हैं उसका इंग्लिश मीनिंग प्लस उसकी पिक्चर मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो वीडियो को आप पूरा एंड तक देखिए ताकि आपको हर एक चीज़ अच्छे से पता चल जाए। और इसके मैं दो पार्ट अपलोड करूंगी गाइस, ताकि आपको हर एक चीज़ का नॉलेज हो जाए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस हमारा सबसे पहला वर्ड है कैथरिंग व्हील। ओके, आप या तो पिन व्हील बोले या कैथरिंग व्हील बोले, आप सभी चक्री जलाते होंगे, पटाखों में चक्री भी होती है, तो चक्री को हम लोग बोलेंगे कैथरिंग व्हील। सो गाइस ध्यान रखिए, चक्री को बोलेंगे कैथरिंग व्हील। सेकंड हम लोग बोलेंगे पटाखों की लड़ी। जब आप पटाखों की लड़ी जलाते हैं, आप पटाखों की लड़ी को बोलते हैं chain of fire crackers, right, chain of fire crackers या फिर string of fire crackers. String मतलब होता है पंक्ति। सो गाइस वोकेब आगे पीछे हो सकती है, कभी पटाखे आ जाएंगे या फिर कई आ, कभी पूजा से रिलेटेड वोकेब आएगी, बट आप लिस्ट बनाते चलिए आपको सारी चीजें मिलेंगी। तो पटाखों की लड़ी को हम लोग बोलेंगे चेन ऑफ फायर क्रैकर्स या फिर string of fire crackers. Okay, अब गाइस देखिए कुछ ऐसे पटाखे होते हैं जो कि प्रदूषित रहित होते हैं, जिनसे प्रदूषण नहीं होता है, तो उस पटाखों को आप लोग बोलेंगे ग्रीन फायर क्रैकर्स। ओके, आप लोग बोलेंगे ग्रीन फायर क्रैकर्स। और नॉर्मल आपको सिर्फ पटाखे बोलना है तो पटाखों को बोला जाता है फायर क्रैकर्स या फिर क्रैकर्स, फायर क्रैकर्स या फिर क्रैकर्स। तो गाइस ध्यान रखिए, जो प्रदूषण प्रदूषण रहित होते हैं उसको हम बोलेंगे ग्रीन फायर क्रैकर्स, और नॉर्मल सिंपली आप पटाखों के लिए यूज करना चाह रहे हैं इंग्लिश वर्ड तो आप बोलेंगे फायर क्रैकर्स या फिर क्रैकर्स। चलिए गाइस नेक्स्ट हम लोग देखते हैं रंगोली। तो देखिए रंगोली जो है इंग्लिश में भी रंगोली ही बोला जाता है, इसके लिए कोई दूसरा वर्ड नहीं है। गाइस झालर हम सभी हमारे डोर पर लगाते हैं, राइट, तो झालर को हम लोग बोलते हैं फ्रिल। आपने देखा होगा जो मेन डोर होता है हम वहाँ पर कोई भी झालर लगाते हैं, तोरण भी आप लोग बोल सकते हैं उसे, तो उसे इंग्लिश में बोला जाता है फ्रिल। नेक्स्ट वर्ड है हमारा दिया। सो गाइस दिए को हम लोग बोलेंगे earthen lamp. Okay, earthen lamp का मीनिंग होता है दिया। देन दिए में जो बाती हम लोग रुई की यूज करते हैं उसे हम लोग बोलेंगे कॉटन वीक। कॉटन वीक का मीनिंग होता है रुई की बाती। देन हमारा नेक्स्ट वर्ड है अगरबत्ती। सो गाइस अगरबत्ती को हम लोग बोलेंगे इंसेंस स्टिक। इंसेंस स्टिक का मीनिंग होता है अगरबत्ती। देन हम नेक्स्ट ले लेते हैं कलश। गाइस कलश हम हर पूजा में यूज करते हैं, चाहे वो Diwali की पूजा हो या कोई और पूजा, तो कलश को बोला जाता है अर्न। ध्यान रखें कलश को हम लोग बोलेंगे अर्न। ओके, नेक्स्ट है प्रसाद। गाइस प्रसाद को बोला जाता है ऑफरिंग। ओके, ऑफरिंग मतलब होता है प्रसाद, और प्रसाद चढ़ाना होता है ऑफर द ऑफरिंग. ऑफर मतलब होता है चढ़ाना और ऑफरिंग मतलब होता है प्रसाद, तो दोनों अलग अलग गाइस ध्यान देंगे आप लोग। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हमारा दिया जलाना। देखिए दिले दिए को तो हम लोग बोलेंगे अर्थन लैंप, लेकिन दिया जलाना होता है Light the lamp. Okay, light मतलब होता है जलाना या फिर प्रकाशित करना। लाइट अप का यूज भी आप कर सकते हैं, तो लाइट अप मतलब होता है जलाना, तो दिया जलाने के लिए आप लाइट अप वर्ड का यूज कर सकते हैं। देन है हवन। गाइस देखिए हवन भी होता है कई पूजा में, तो हवन को हम लोग बोलेंगे sacred fire. Okay, sacred fire का मीनिंग होता है हवन। तो गाइस देखिए, देखिए हम लोग क्या करते हैं, Diwali पर लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं, राइट। तो पहले अगर हम बात करें देवी, देवी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सो गाइस देवी को बोलते हैं गॉडेस। अब आप कोई सी भी देवी बोले तो गॉडेस आप आगे लगा दें, जैसे गॉडेस लक्ष्मी, गॉडेस सरस्वती, राइट। तो दे-, देवी को इंग्लिश में बोला जाता है गॉडेस। अगर हम बात करें भगवान की, सो गाइस भगवान को इंग्लिश में बोला जाता है लॉर्ड, जैसे लॉर्ड गणेशा, लॉर्ड रामा, तो भगवान के लिए हम लोग लॉर्ड का यूज़ करेंगे और देवी के लिए हम लोग गॉडेस का यूज़ करेंगे। ओके, चलिए हम हमारा नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। Diwali पर हम लोग गाइस खीलों का भी यूज़ करते हैं। खीले होते हैं, राइट, खीले आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं, इसे बोला जाता है खीले। खीले को इंग्लिश में हम लोग बोलेंगे पार्च्ड पेडी। पार्च्ड पेडी का मीनिंग होता है खीले। नेक्स्ट हम लोग बताशे का यूज़ भी करते हैं गाइस Diwali पर, तो बताशे को इंग्लिश में बोला जाता है शुगर कैंडी। शुगर कैंडी का मीनिंग होता है बताशे। नेक्स्ट जो है, जैसे कि पटाखों को तो हम लोग फायर क्रैकर्स या फिर क्रैकर्स बोलते हैं, राइट। लेकिन कुछ पटाखे ऐसे होते हैं जो आसमान में जाकर, जो है मतलब हम लोग आतिशबाजी बाजी के लिए यूज़ करते हैं, आतिशबाजी के लिए उन्हें यूज़ किया जाता है। तो जो पटाखे आसमान में जाकर फूटते हैं उन्हें हम लोग बोलते हैं फायर वर्क्स। ओके, उन्हें बोला जाता है फायर वर्क्स। ओके, नेक्स्ट आप अगर पटाखों को फोड़ने के लिए कोई वो, कोई वर्ब अगर आप ढूंढ रहे हैं तो आप उसके लिए यूज़ करेंगे बर्स्ट। बर्स्ट का मीनिंग होता है पटाखों को फोड़ना या फिर जलाना। ओके गाइस, चिंगारी जो होती है उसे इंग्लिश में बोला जाता है स्पार्क। स्पार्क का मीनिंग होता है चिंगारी। फुलझड़ी को इंग्लिश में बोला जाता है स्पार्कलर। स्पार्कलर का मीनिंग होता है फुलझड़ी। अनार भी हम लोग काफ़ी बच्चे और हम लोग सभी अनार जलाते हैं, अनार को इंग्लिश में बोला जाता है fountain crackers. Okay, fountain crackers का मीनिंग होता है अनार। देन मंत्र, मंत्र को इंग्लिश में बोला जाता है चैंट। ओके, या फिर चैंटिंग, आप दोनों बोल सकते हैं। कपूर को बोला जाता है इंग्लिश में कैम्फर। कैम्फर का मीनिंग होता है कपूर। ओके गाइस, इसके बाद हम पान के पत्तों को भी काफ़ी पूजा में यूज़ करते हैं, तो पान के पत्तों को बोला जाता है बीटल लीव्स। बीटल लीव्स मतलब होता है पान के पत्ते। देन तुलसी का पत्ता तो ऐसा है जो हर पूजा में यूज होता है, तो आप तुलसी के पत्ते को बोल सकते हैं basil leaves. Okay, basil leaves मतलब होता है तुलसी का पत्ता। सो गाइस, मैंने कोशिश की है कि पूजा से रिलेटेड, Diwali से रिलेटेड कुछ वोकेब मैंने इसमें कवर की हुई है। इस पर एक और पार्ट बनेगा जिसमें आपको और भी अदर वोकेबलरी सीखने के लिए मिलेगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया, चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह के वीडियोस मिलते रहे। Thank you.